दोस्तो आज की बहुत सुन्दर कहानी का नाम जैसी करनी वैसी भरनी दोस्तो एक रात तीन चोरों ने एक अमीर आदमी के घर से बहुत सारे पैसे चुराई उन्होंने पैसे एक बैग में डाले और जंगल चले गई उन्हें बहुत भूख लगी हुई थी इसलिए उन्हें से एक चोर बोजन खरीदने के लिए पास के गाउं में चला गया अन्हें दो चोर पैसे के ठैले की देखवाल करने के लिए जंगल में ही रह गई बोजन के लिए गई चोर ने तरकीब निकाली उसने एक होटल में अपना खाना खाया फिर उसने जंगल में अपने दो साथियों के लिए भोजन खरीदा और उस खाने में जहर मिला दिया उसने सोचा वे दोनों इस जहरीले भोजन को खाएंगे और मर जाएंगे और मुझे अपने लिए बहुत सारा पैसा मिल जाएगा इस बीच जंगल में दोनों चोरों ने अपने साथि को मारने का फैसला किया उनोंने सोचा कि वे उन दोनों के बीच पैसे बाट देंगे उन तीनों दुस्टों ने अपनी क्रूर योजनाओ को अंजाम दिया जो चोर अपने लिए सारा पैसा चाहता था वे जहरीले बुजन के साथ जंगल में आया उसके पहुंचते ही उन दोनों ने उस चोर को मा डाला फिर उनोंने जहरीला खाना खाया और मर गए इस वरकार तीनों दुस्टों को उनके किये की सजा मिल गई कहानी से सिक्षा बुरे को बुराई ही मिलती है धन्यवाद